नमश्क्राइड दोस्तों मेरा नाम ही चावो चोत्री। हमारे चैनल चावो चोत्री में आप सभी का हार्ण।opleudik प्रकार है। जोस्तों आज किस वीजिएो में हम पढ़ेंगे आयारदी संधि के बारे में जोकी है स्वरशंधी का प्रकार। मेंने तो इक प्रोड प्रकार उनके बारे में Adding डिटेः में बड़ा गिया है जो वीडियो जुट आप लोड कर या जुकी हैं तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं आप पहले वो वीडियो देख लीजिए क्योंकि एक वीडियो मेरे द्वारा दी गई है संधी पे और फिस संधी के प्रकार है जिसे स्वर संधी, व्यंजन संधी, विस्वर्ग संधी तीनों के लिए ही वीडियो मेरे द्वारा अप्रोड की जाएंगी तो स्वर्ग संधी की चार प्रकार हैं कौनब से जीएसे की दीद संधी, भृडधि संधी, यन संधी ये चारु प्रकार हैं उनके बारे में बता अब है पांचव प्रकार आयाधी sozusagen संधी के बारे में इस वीडियो में मेरे द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा उसे पहले आपको हमारा चैनल है चावु-चौधी उसको सब्सक्राइब कर लेना है सब्सक्राइब करने के बाद में अभी हम जाते हैं अपने नहीं टॉपिक पे अयाधी संधी अयाधी संधी क्या है उसके बारे में हम जाने हैं जिसे कि मैंने आपको बता है संधी क्या है संधी होती है वर्णों के मेर को दो वर्णों के मेर को संधी कहते हैं जबकि समास में शब्दों का मेर होता है संदी में क्या होता है वर्णों का मेल होता है तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं क्योंकि हम पढ़ रहे हैं स्वर संदी और स्वर संदी का प्रकार पढ़ रहे हैं हम अयादी संदी तो आप हमेशा ध्यान रखेगा जब स्वर संदी का प्रकार है तो ये किसके इर्द इर्द हुमेगा, ये हुमेगा स्वारों के और स्वार कौन-कौन से हैं? स्वार है A, A, E, E, U, V, A, I, O और आउ ये सारे स्वार हैं, तो हम जब भी स्वार संधी की बात करते हैं तो यहां पर बढ़नों का मेर तो होता है इसमें इंपोर्टेंट क्या रहता है, सबसे मुख्य जिस पर पूरी संधी है वह आधारित रहती है, वह है स्वारों पर तो इसलिए मैंने यहां पर स्वार जो है वो नोडाउन का रखे हैं ताकि आपको क्लियर रहे, इससे बाहर हम नहीं जाएंगे तो अयादी संधी में क्या होता है, दोत्तों जिसे कि मैं आपने आपको बाखी जो चार स्वार संधी हैं उनके नियमों के बार में बताया है, अगर आपने नहीं देखा तो पेदे आप उर्खों कर लीजे, क्यूंकि क्रम से अगर आप पढ़ेंगे तो आपको लंबे समय अच्छे से याद रहेगा, तो यहां पर हम पढ़ते हैं नियम, नियम क्या है, अयादी संधी का, कि देखिए, एक और कोई बिनस्वार का मिला हो, मतलब वर्ण, यहां वर्णों की बात हो ली है, दो वर्ण है माल लीजे, जैसे कि मैं यहां पर आपको बताती हूं, पो अक तो हमेशा मैंने आपको बताया है कि दो जो शब्द हैं, तो पहले शब्द का अंतिमबण और दूसरे शब्द का प्रथमबण, तो पहला शब्द क्या है, इसका अंतिमबण और दूसरे शब्द का प्रथमबण, इन दोनों के बीच में संधी होती है, तो यहां पर क्या है और ए के बार में कोई भी जीनसवर आता है कोई भी स्वरographer आजये तो क्या हो जाता है। कर हो जब आ है अब कहां वे है को जन्सवर आता है। अब पो जाता है, तो व का हो जाता है Aw। और अग के बादमे अगर कोई भी नस्वर आता है, मारा दिल्ग आता है Aw। तो यहां पर आपको चार बातें मुखे रूप से ध्याम रखनी है। बहुत ही simple है, easily आपको याद हो जाएगा, बस आपको क्या करना है, अगर A के बाद में कोई भी भिनस्वर आ रहा है, तो I हो जाएगा, A मैंना A के उपर मातरा है और कोई भिनस्वर आ रहा है, तो उसका I हो जाएगा, अगर O है और O के बाद में कोई बिनस्वर आ रहा है तो अब हो जाएगा और अगर O है और O के इसलाद में कोई बिनस्वर आ रहा है तो अब हो जाएगा कैसे हो जाएगा यह मैं आपको वीडियो में उधारन के बारा समझाऊंगी जब आप उधारन सौल करते हैं जब आप उधारन के मार्जम से समझेंगे तो आपको बहुत ज़ली समझ में आ जाएगा और मैं यह खहती हूँ आपको प्रैक्टिस करने के भी बहुत ज़रूरत है क्योंकि कई सारे संधिया एक साथ आजाती है और फिर आप देखते हैं तो जब आप प्रैक्टिस करते हैंगे तो आपको फटाब से पता चल जाएगा कि अच्छा ए है तो क्या आना चाहिए या फिर ऐसा भी आचाता है नयाम दे दिया और आपको इसको संधिय विच्छेत करना है तो किस तरीके से आपको थोड़ा सा अभ्यास करने के आवशकता रही कि क्योंकि आपने नियम याद कर लिए आपने उधारन देख लिए आपको परिभाशा दियान है फिर आपको काहे की चेंदा है इसी भी आप कोई भी जो सवाल है उसको solve कर सकते हैं तो यहाँ पे आप देखिये क्या है यह ने? यह लिए ना पे दो मात्राय नहीं लगी हुए इसलिए यह A है और यहाँ पे क्या है A A plus A अब आगे आपे देखी क्या हो रहा है A के बार में कोई भिन्य स्वर आ रहा है मतला सेम A ही नहीं आ रहा है कोई अलग स्वर आ रहा है A के अलावा कोई स्वर आ रहा है तो यहाँ पर मैंने बता है आपको स्वर कौन-कौन से हैं तो अगर A और A निकार गये हमें, बाल लेजीए, N, यह किससे बनाए है, N+, A, B+, A, B+, तो यहाँपे क्या हो रहा है, N, B, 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 N, तो इन सब के बार में यह नयांद बन रहा है, तो A और ये जू हैं, ये जूर जायेंगे, जोडने के बाद में क्या हो जाएगा आ हो जाएगा तो आ थे इसमें है ये अधूरा हैistes भरा न यहा न तो हमेशे ठीया है कि कasına हलंत रहता है वह अधूरा रहता है जैसे यसे यह न न के नीचे हलंत है इसका और ग्याधा पूरा जो आ हो जाता है मतला यह अधूरा है धर- लग इसमे अ हो जो झसे तो यह हो जाएगा न ठीक है तो सेम उसी प्रकार अगला उड़ान हम देखेंगे यहां पर है शे धन अ न तो यहां पर भी उसी तरीके का है ए है और ए के बाद में कोई बिन्नस ओर आ रहा है बिन्नस और कुन सा आ रहा है तो ए धन अ किया तो यहां पर क्या हो गया यह दोनों ए और अ मिल आर अ यहां पर आ जाने से क्या होगा यहां हो जाएगा शएणनश कर रियाओ तो यहां पर देखेंगे यहां बोग अधन और के लिए अगर A है और A के बाद में भी नस्वरा आ रहा है तो यहां पे I होता है अब अगर A मतर आ रही है तो I होगा यहां पर दो मतरा है अधर अग तो यहाँ पर क्या हुआ है हैं इसलिए यहाँ पर गयत होगा क्योंकि उधार जो संदी है इसका नियम यही कहता है कि यहां पर एक हो जाएगा आए ठीक है अब यहां पर आप देखिए पो धन अन पो धन अन जो है इसमें ओ है एक और अब है अगो और अ तो यहां पर क्या लिए अ कोई भिन्यसोर आता है तो औया मुंतल थे यहां पे इन दोनों की संथी है और अब यह आधा है तो यहां हो जाएगा पवग न इस तरीके से यहां पवण हुआ है और यहां पर मैंने एक और धारन ऐसा ही दे रखाये ताकि आपको आरचे समझ भाएं है यहां पिभा मतलार यहां परो हैं मात्रा लिखा बांशे माथ Geिन सब्सक्वर्ण रहा है और इसलिए पावन की मतला के यहां। तो अभी आपको समझना आया होगा इसी प्रकार वो धन अक तो ऑव बता कि यहां पर संधी हुई तो क्या हो जाएगा आप हो जाएगा और हुआ है भावक हुख और यह उधारन जो है कि यह मेरे द्वाराक को बताया जा चुका है तो अभी आठ अपर देखिए कि कि शत्रीके से एक के बाद में कोई भी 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 नस्वर आ रहा है तो एक आए हो रहा है और एक उपर मातला है मतला ए जो है उसके बाद कोई भी नस्वर आ रहा है तो आए हो रहा है एक मातला वाला ओ है तो वहां पर अग हो रहा है दो मातला वाला ओ है और कोई भी नस्वर आ रहा है तो ओ क यहाँ हो रहा है आप तो इन चीजों का विशेश तोड पर ध्यान रखें कुगी भहत ही सिंपल संदी हैर देखेंगे ठहंढ सांधी जर्ड़ों शी करहूं आपको ज्यादा अभ्यास की जड़ोते हैं पर अन्तुर आयादी संधी जो है बहुत ही सरल है बहुत आसानी से देखते से समझ में आ जाता है यहां पर आयादी संधी है तो इसे फिर पी कोई आपके पास queries हैं कुछ questions है तो आप मुझे comment box में लिक सकते हैं और अगर आपको मे झाल